इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।
गुरुदेव भगवान हैं। तो एक दिन विनोद की चर्चा कर रहे थे, बोले prembhushanji कितनी अद्भुत बात है, हमारे गुरुजी जब हमको बुलाते थे ए फला चलो, तो हम लोग एक मिनट लगता था अपना समेटे अंगरखा चल दिए। अब जब चेलों को बताते हैं ए भैया चलना है जरा उधर हो, दर्शन में चलना है, तो चेला कहते हैं पहले बताना चाहिए ना, कपड़ा वपड़ा साफ कर लेते हैं। तो हमारी तो बेटा एक झोली और एक झोला होता है, हमारे चेले का तीन झोला होता है। खाए वो सात दिन का सात ड्रेस तैयार करता है तो चलता है। अब गुरुजी गुरु नहीं हो गए, चलवे गुरु हो गया, गुरुजी तो चेला हो गए। हाँ हो चले क्या समेटा हो, पहले न बताना चाहिए, समय है साहब। श्री हनुमान जी के पास ये समस्या नहीं है। राम काज केवल केवल और केवल, कोई काम नहीं। श्री हनुमान चालीसा में भी कोई पंक्ति है, एक कार्य, परमात्मा का कार्य, दूसरा कोई काम हनुमान जी के पास नहीं। राम कार्य वही कर सकता है जिसके पास अपना कोई कार्य नहीं है। चले प्रणाम किए, आशीष पाए, चले मां स्वयं प्रभा से भेंट भई, फल खाए, जलपान किए। मां ने कहा नेत्र बंद करो, आप रामदूत हो, समुद्र के तट पे भेज रही हूं, वहां कोई मिलेगा मार्गदर्शन करेगा। भगवत कार्य में पता लिखा दीजिए, नंबर दे दीजिए, ये सब नहीं चलता। आप बढ़ते जाओ, भगवान अपने आप मिलाते चले जाएंगे। जब ये लोग समुद्र के तट पर पहुंचे हैं, वहां संपाति जी मिले। निज निज बल सब काहू, भाखा पार जाय कर संशय राखा।
संशय
जामुन जी कह रहे हम तो बूढ़े हो गए हैं। अंगद जी बोले हम पार तो जा सकते हैं लेकिन आने में संदेह है, क्या होगा। अंगद के साथ कुछ उनका अटपटा संबंध था, उन्हीं से भय था, ऋषि जी ने शापित किया था। तो कोई साठ जोजन, कोई सत्तर जोजन, कोई अस्सी आदि आदि। इतने में संपाति जी ने सुना, जो जटायु जी के भाई हैं, ब्रह्मा जी को धन्यवाद किया। बहुत दिन से भूखा रह रहा था, आज भगवान ब्रह्मा ने एक ही बार दे दिया। अंगद जी ने जटायु जी के नाम का स्मरण कर लिया। एक वो थे और एक ये हैं। वो राम काज में शरीर त्याग दिए और ये खाने के लिए उद्यत हैं। संपाति जी ने सबको निर्भयता प्रदान करते हुए बुलाया, इधर आओ, क्या हुआ जटायु को, हम उनके भाई हैं, हमारे पास आओ। पूरी कथा सुनाए और बोले, देखो सियाजू अशोक वाटिका में अशोक वृक्ष के नीचे बैठी सोचरत है। मैं देखूं तुम नाही, गिधहि दृष्टि अपार, बूढ़ भयउ नत करे तेवु कछुक सहाय।
तुम्हार
अपार माने ये जो पर्दा लगा है, आकाश गिरा है, जहां तक आकाश का अंतिम छोर है, गिद्ध को वहां तक दिखता है। पता नहीं क्या भगवान ने रचना बनाई। अपार दृष्टि है। आप में से जो सौ जोजन का सागर उल्लंघ सकता है, लंघन कर सकता है, वही सियाजू का पता लगाएगा। धीरज रखिए, देखो तुम्हारे दर्शन करके हमारे नवीन पंख आ गए। पापियु जाकर नाम सुमिरही अति अपार,
अति अपार भव सागर तरही।
मोहि बिलोक धरहु मन धीरा, राम कृपा कस भयउ।
राम कृपा कस भयो शरीर।
ये अनुभूति है, संपाति जी की अनुभूति है। हम अनुभूतियों को सुनाकर दूसरे को प्रेरित करते हैं और दूसरे उस प्रेरणा के आधार पर और आगे बढ़कर भगवत Bhajan में लीन हो जाते हैं। सब लोग अपने अपने बल का अभिमान प्रदर्शित करते रहे, लेकिन वापसी का सबको भ्रम है, संदेह है। जीवन में संदेह से मुक्त रहा जाए, संदेह करके लक्ष्य की प्राप्ति संभव नहीं है। यह प्रसंग कह रहा है, संदेह में न रहा जाए, ऐसा होगा क्या, न जाने क्या हो। हाँ, विश्वास में रहिए। विश्वास शिव स्वरूप है। भवानी शंकरो वंदे श्रद्धा विश्वास रूपिणो।
रूपिणो।
जो विश्वास में रहेगा उसके अपने कार्य में श्रद्धा निष्ठा सब रहेगी, लक्ष्य की प्राप्ति होगी। अविश्वास में कदापि नहीं जीना चाहिए। सब तो शांत हो गए। जामवंत बाबा ने कहा, देखिए भाई महावीर कहाँ हैं? तो महावीर तो बैठे राम राम कर रहे हैं।
जामवंत बाबा हनुमान जी के पास गए, जाकर बोले कह रे चपति सुनो हनुमान, का चुप साध रहे हो। पवन तनय बल पवन समा, बुद्धि विवेक विज्ञान। कवन जो काज कठिन जग माही, जो नहीं होई तात तुम। हे महावीर, जगत का कौन सा कार्य जो आपके लिए कठिन है, आप कर सके नहीं? हनुमान जी चुप ही राम Bhajan करते रहे। अब बाबा जामवंत को समझ में ये नहीं आवे कि हम क्या कहें कि जगेंगे, उनको तो ऋषियों का आशीर्वाद है, विस्मरण हो जाएगा। तब राम स्मरण किए तो प्रेरणा हुई कि ये जगत के काम के लिए नहीं है, मेरे कार्य के लिए आए हैं। तब बाबा जामवंत जी ने कहा, राम काज लगी तव अवतारा, सुनत ही जामवंत जी ने कहा राम काज के लिए आपका अवतार हुआ है। इतना सुनते ही हनुमान जी मानो पर्वत की अट्टालिका खड़ी हो गई और श्री हनुमान जी महाराज गदा को हिलाते हुए बिना कुछ सोचे समझे, देखिए राम काज का अवसर आ गया है। सिंहनाद करी बारही बारा,
नाथ
ले लही नागम जल दिखारा,
नागौ जल निधिकार
सहित सहाय राम नहीं बाकी,
सहाय राम नहीं भारी,
आनौ इहाँ त्रिकूट उपारी, आनौ इहाँ
त्रिकूट उपारी,
जामवंत मैं पूछब तो ही, जामवंत मैं उचित सिखावन दी जब मोही,
पूछो तो ही, सिखावन दीजहु मोहि,
इतना कर तात तुम जाए,
इतना कर तात तुम जाए,
सीतहि देखी कहु सोधि आए,
सीतहि देखी कहु
आए सीतहि देखी कहु। सिंहनाद करने लगे जी महाराज, लीला लीला में समुद्रोल्लंघन कर जाऊंगा, समाज सहित रावण को मारकर समुद्र में झोंक दूंगा। कवितावली में भी कहते हैं बाबा, कहिए तो लंका के तीनों कूट उखाड़ करके ले आऊं, आनो यहां त्रिकूट उबारी। बाबा जामवंत जी क्या आज्ञा है? जामवंत बाबा बोले पहले नीचे तो आओ, नीचे आओ। हनुमान जी नीचे आए, क्योंकि तो अट्टालिका का स्वरूप लिए थे। कहे आपको ये सब नहीं करना है, ये प्रोटोकॉल का उल्लंघन है। प्रोटोकॉल क्या है? सीता ही देख कहु सुधी।
आई
देखिए, जिसका जो कार्य है उसको उतना ही करना चाहिए, नहीं तो हम यदि दूसरे का कार्य करने जाएंगे तो अपना थोड़ा समय विकृत होगा, विखंडित होगा, और दूसरा जो करने वाला है उसको डिस्टर्ब और किया हमने। इसलिए जिसको जो दायित्व मिला है वो वही करे, अपना काम करे, विश्राम करे, दूसरे को करने दे। ये जीवन जीने का ढंग है, जिसको जो का। इसलिए घर में, परिवार में, समाज में, संस्था में, देश में, प्रदेश में सबके कार्य का वर्गीकरण होना चाहिए। ये उनका काम करे, वो इनका काम करे, तो सब काम चौपट हो जाएगा। क्या काम? प्रोटोकॉल क्या कहता है? सीता ही देख कहु सुधी।
आई
आपने जितना कुछ कहा वो आपका कार्य नहीं है। तब निज भुज बल राजीव नैना, कौतुक लाग संग कपिसेना। केवल हम लोग खेल खेल करते जाएंगे और रावण को, आसुरी शक्तियों को कपिसेन संग संहार निशिचर राम सीतई
आए हैं लोक पावन सुजस सुर मुनि नारदादि बखानी।
त्रैलोक जो गावत
सुनत गावत सहस समुदत परम पद नर पावई। रघुबीर पद पादुज मधुकर तुलसी
दास गावई। हाँ
दास तुलसी
आहा
दास तुलसी गावई।
कपिसेन संग सघार निश्चर राम जी सीता ही आनी है। मां को प्रभु लाएंगे, हमारा आपका काम नहीं है। sunderkand के प्रसंग में श्री हनुमान जी कहते हैं, अब ही मां तुम्हें जाऊं लवाई, प्रभु आयसु नहीं राम दुहाई। कछुक दिवस जननी धर धीरा, धीरज रखिए, कपिन सहित आई हैं रघुवीरा, निश्चर मारी तो ही ले जाई है, तिहपुर नारद दाद जस गई है। यो जामन बाबा ने कहा, वो हनुमान जी ने कहा।
तो जिसका जो कार्य है वो करे। सघार निश्चर राम जी सीत ही आनी। तीनों लोग यश गाएगा। जो कहत गावत सुनत समुझत,
सुनत परम पद नर पावई।
कहत गावत
सुनत समझ।
सुनत असमुझत, यजमानी तो समझेगा। कहत प्रेम भूषण कहत, साथी लोग गावत, श्रोता लोग सुनत और अम्मा बाबूजी समझत। ये तो बाबूजी मानिएगा ही नहीं कभी। मैं तो मानता ही नहीं, मैं तो सबको ना समझ मान के कथा सुनाता हूं। यदि हम सबको समझदार मान लें तो हम खुद ही भुलाई जाएंगे कथा, क्षमा करिएगा। यद्यप गोस्वामी जी कहते हैं श्रोता वक्ता ज्ञान निधि, लेकिन मैं प्रेम भूषण आपसे निवेदन करता हूं, मुझे बहुत ज्ञान नहीं है। मानस का अध्ययन जितना चाहिए उतना रघुराज जी ने कृपा की है, लेकिन हम अपने से अधिक विद्वान आपको मान लेंगे तो हम खुद ही कथा भुलाई जाएंगे, फिर कथा नहीं हो पाएगी। इसलिए नहीं, ये तो मान के नहीं चलना है कि हमसे भी कोई ज्यादा विद्वान। यहाँ कल कल हम पंचनद जब गए थे तो एक भाई वहां बड़े अच्छे थे, कोई सिंह साहब थे, दाढ़ी वाड़ी रखे, रजनीश भैया साथ में थे, आशाराम जी भी थे। इतनी बढ़िया बात बोले, पूरे विश्व में ऐसा तीर्थ कहीं नहीं है। मैंने उनकी ओर देखा, हमने कहा बहुत अद्भुत बात कही आपने, यदि कहीं हो भी तो हम लोग वहां नहीं गए हैं। अपने पास जो है उसको यही कहना है, पूरी दुनिया में ऐसा पंचनद कहीं नहीं है, यही कहना है।
इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।